नमस्कार, वंदे मातरम। दोस्तों, स्वागत है आप सबका SainikPathshala में। आज के वीडियो में आप सबसे जुड़ी हुई कुछ प्रमुख जानकारियों को लेकर आया हूं। दोस्तों, जैसे आप बोर्ड पर देख पा रहे हैं, प्रमुख जानकारियां 13 अप्रैल 2023 यानी कि कल की डेट की ये जानकारियां हैं जो आपके काम की जानकारियां हैं। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। जैसे मैंने पॉइंट वाइज लिख रखा है, सबसे पहला पॉइंट है bhatinda में एक और जवान की मौत, एक्सीडेंट या आत्महत्या। दोस्तों आप सबको पता है पिछले दिनों चार जवानों की शहादत हो गई थी bhatinda में। अभी तक वो गुत्थी सुलझी नहीं है। अभी तक जो एग्जैक्ट रीजन है किस वजह से उन चार जवानों की शहादत हुई, किन्होंने उन चार जवानों की शहादत ली, उसके बारे में अभी तक कुछ पता नहीं चला है। ऑफिशियल सोर्स से कुछ भी क्लैरिफिकेशन नहीं हुआ है। और ऐसे में उसी मिलिट्री स्टेशन में bhatinda में ही और एक जवान की मौत हो जाती है, जो कि एक बहुत बड़ी और सस्पेंस की घटना है। दोस्तों हालांकि जो मीडिया रिपोर्ट्स हैं उनसे यह पता चला है कि ये एक एक्सीडेंटल मौत हो सकती है या तो फिर आत्महत्या भी हो सकती है। तो दोस्तों चलिए आगे आने वाले दिनों में अगर कारणों का पता चलेगा तो मैं आप सबको बता दूंगा। आगे बढ़ते दूसरी जो जानकारी है, ECHS ने किए शुल्क में बढ़ोतरी। दोस्तों ECHS की तरफ से जानकारी मिली है कि जो शुल्क हैं उन कुछ शुल्कों में बढ़ोतरी की गई है। क्या ये खुशखबरी है? आप सबको बताता हूं दोस्तों कि ये आखिर है क्या। कुछ शुल्क जो होते हैं जो रीइंबर्स होते हैं हॉस्पिटल्स को, जो एम्पेनल्ड हॉस्पिटल्स हैं उनको ECHS की तरफ से जो है पेमेंट किया जाता है हमारे ट्रीटमेंट के एवज में। या कभी अगर हम ऐसे हॉस्पिटल में ट्रीटमेंट करते हैं जो एम्पेनल्ड नहीं है और अगर हम क्लेम करते हैं तो उन क्लेम्स में भी इन शुल्कों का जो है कुछ रोल होता है। तो वो जो शुल्क है मैं पहले आपको वो बता दूं, जो कंसल्टेशन फीस था, कंसल्टेशन फीस ओपीडी के लिए सौ रुपए से बढ़ा के 350 कर दिया गया है, आईपीडी को 300 से बढ़ा के 350 कर दिया गया है और जो आईसीयू चार्जेस है चौवन सौ रुपए कर दिया है, पांच हजार चार सौ रुपए। ये हर कैटेगरी के लिए है, सभी वार्ड्स के लिए, चाहे जनरल वार्ड हो, चाहे सेमी प्राइवेट वार्ड हो या तो चाहे प्राइवेट वार्ड हो, सभी के लिए 5400 कर दिया गया। और जो रूम रेंट है, रूम रेंट में भी बदलाव हुआ है दोस्तों। जो जनरल है उसको 1000 से 1500 किया गया, जो सेमी प्राइवेट है उसको 2000 से 3000 किया गया और जो प्राइवेट है उनको 3000 से 4500 रुपए किया गया है। यह बदलाव किया गया जो कहीं ना कहीं हॉस्पिटल्स, जो एम्पेनल्ड हॉस्पिटल्स हैं उनकी मांग थी। और ये तो मांग थी हॉस्पिटल्स की, लेकिन जवानों की जो मांग है कि ECHS में हुई विसंगतियों को दूर किया जाए, उन मांगों को अभी तक नहीं पूरा किया गया। चलिए जो भी हो, ये स्वागत योग्य कदम है कि कम से कम अब जवानों को हो सकता है कुछ थोड़ा सा बदलाव हो, हालांकि चांसेस कम है। इन रेट्स के बदलने से जवानों की जो ट्रीटमेंट की जो क्वालिटी है या जवानों के साथ जो व्यवहार होता है उसमें परिवर्तन आए, ऐसा बहुत ज्यादा चांसेस नहीं है। लेकिन चलो फिर भी रेट्स में परिवर्तन है, कहीं ना कहीं छोटी सी एक खुशखबरी है दोस्तों।
चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ऑनरेबल supreme court में जो OROP को लेके एक केस चल रहा है, आप सबको पता है दोस्तों, ये एक्स ग्रुप का पेमेंट का केस है। एक्स ग्रुप को जो प्री 2016 और पोस्ट 2016 में बांट करके पुराने पेंशनर्स को जो नुकसान हुआ है, उस नुकसान की भरपाई के लिए माननीय supreme court में जो है एक्स ग्रुप के पेंशनर्स ने केस कर रखा है, जिसकी सुनवाई की डेट 6 अप्रैल को थी, जो टल गई थी। अब उसकी नई डेट मिल गई है दोस्तों, जो कि 17 अप्रैल 2023 है। तो हम आशा करते हैं कि 17 अप्रैल 2023 को माननीय supreme court में एक्स ग्रुप वाले केस के ऊपर जरूर सुनवाई हो और जो भी अपडेट आएगा वो मैं आप सबके सामने लेके आ जाऊंगा। तो चलिए दोस्तों, ECHS की तरफ से जो लेटर जारी किया गया था उस लेटर को आपको दिखाता हूं ताकि आपको पता चले कि उसमें क्या बदलाव किए गए हैं, उसको देख लेते हैं।
ये देखिए दोस्तों, जो कि सेंट्रल ऑर्गेनाइजेशन ECHS की तरफ से जारी किया गया लेटर है, आर्मी हेडक्वार्टर 13 अप्रैल 2023। अब देखिए दोस्तों, जो हेडिंग इसमें लिखा हुआ है, revision of consultation fee, room rent and ICU charges for all health care organisations empanelled under ECHS। अब दोस्तों जो इसमें मैटर लिखा हुआ है आगे मैं आपको बताता हूँ, जो कि आप देख पा रहे हैं, a copy of government of India ministry of health and family welfare letter number so and so is forwarded herewith. The revise rates of consultation fees, room rent and ICU charges promulgated by the CGHS will be applicable for ECHS as well 12 April 2023 onwards till further orders। यानी कि जो रेट CGHS ने जारी किया है उन वो ECHS में भी अभी लागू रहेंगे, जो कि 12 अप्रैल 2023 से लागू होंगे। तो आगे मैं आपको जो Ministry of Health and Family Welfare का लेटर है, जो नोटिफिकेशन है वो दिखाता हूँ। ये देखिए ऑफिस मेमोरेंडम, जिसमें जो रेट्स के बारे में लिखा गया है, जो रेट्स हैं ये आप देख पा रहे हैं। इसको थोड़ा मैं जूम करता हूँ, आपको जूम करके थोड़ा ठीक से दिखाता हूँ। ये देखिए, अब देखिए जो परिवर्तन किए गए हैं, यानी कि कंसल्टेशन फी जो है ओपीडी के लिए 350, आईपीडी के लिए 350 जो कि बढ़ोतरी है, और आईसीयू चार्जेस 5400 रुपये कर दिया गया for all categories of wards entitlement, यानी कि सभी कैटेगरीज के लिए ये किया गया है 5400 रुपये। और आगे जनरल वार्ड्स के लिए रूम रेंट 1500 कर दिया गया, सेमी प्राइवेट के लिए 3000 और प्राइवेट के लिए 4500 कर दिया गया है दोस्तों। तो चलिए कुछ भी हो, थोड़ा सा बढ़ोतरी हुआ है जो कि हॉस्पिटल्स को थोड़ा फायदा होगा अभी।
तो दोस्तों आप सबने देखा कि जो बदलाव हैं वो CGHS में किए गए हैं, अब उसी रेट को ECHS के लिए भी लागू किया गया है। तो दोस्तों इन्हीं जानकारियों को लेकर के इस वीडियो में आया था। आगे और कोई जानकारीदायक आपसे सरोकार रखने वाला विषय लेकर मैं फिर से हाजिर हो जाऊंगा। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।